Hello friends, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं बेसन का बहुत ही टेस्टी बनने वाला स्नैक्स। ये बहुत ही चटपटा और बहुत ही टेस्टी बन करके रेडी होता है, बिल्कुल market जैसा ये बन करके रेडी होगा। आप इस तरीके से इसे बनाएंगे तो, और ये जो है आप एक बार बनाएंगे और इसे महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। आपका जब मन हो जब आप इसे खा सकते हैं। और ये चाय के साथ तो बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इवनिंग स्नैक्स के रूप में भी इसे सर्व कर सकते हैं। तो आइए इसे बनाते हैं। तो इस स्नैक्स को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ढाई कप के करीब बेसन ले लिया है। आपको जितनी क्वांटिटी में इसे बनाना है उतना आप बेसन ले लीजिएगा। अब हम जो है इसमें ज़ीरा डालेंगे। तो लगभग एक चम्मच मैंने ज़ीरा ले लिया है और उसे हल्का सा क्रश करके डालेंगे ताकि फ्लेवर अच्छे से आए। और ये अजवाइन ले लिया है मैंने एक चम्मच ही और उसे भी हल्का सा हम क्रश करके डालेंगे इसमें। अब ये जो है मैंने लौंग ले लिया है लगभग सात से आठ और काली मिर्च ले लिया है दस से बारह और उसे हल्का सा मैंने कूट लिया है दरदरा। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, बिल्कुल market जैसा namkin बन करके रेडी होगा। तो आप ये ज़रूर डालिएगा। और ये जो है मैंने खड़ा धनिया ले लिया है, इसे भी हल्का सा मैंने क्रश कर लिया है और उसे ऐड कर देते हैं एक चम्मच। नमक हम जो है अपने स्वाद के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे, आपको जितना बेहतर लगे आप डाल सकते हैं। हल्दी हम ऐड करेंगे इसमें वन फोर्थ चम्मच के करीब। और अब जो है मैं इसमें एक चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप इसमें लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और अब जो है मैं इसमें हींग ऐड कर रही हूँ लगभग वन फोर्थ चम्मच के करीब। और अब जो है इसमें मैं बेकिंग सोडा ऐड करूँगी आधी चम्मच के करीब। और अब जो है हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे लास्ट में, लगभग चार चम्मच हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे। और आप देख सकते हैं जो छोटे चम्मच होता है वही लिया है मैंने। तो अब जो है हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम जो है इसको गूँथ लेंगे। तो हमें जो है ना ही ज़्यादा सॉफ्ट आटा लगाना है ना ही ज़्यादा हार्ड लगाना है, हमें बिल्कुल जिस तरीके से पूरी का आटा लगाते हैं उसी तरीके से लगाना है। तो ये देखिए हमारा जो डो है वो बन करके एकदम रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो ये बेसन है, हाथों में चिपक रहा है, इसीलिए हम जो है थोड़ा सा ऑयल लगा लेते हैं। और अब जो है अच्छे से सेट कर लेंगे इसे, क्योंकि ऑयल लगाया है हमने तो ये अच्छे से छूट जाएगा। तो ये देखिए डो जो है हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब आप जो है जिस शेप का भी namkin बनाना चाहते हैं वो आप बना सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। तो मैं जो है लंबे साइज़ का बना रही हूँ, इसीलिए जो है हम यहाँ पर ऑयल लगा लेते हैं थोड़ा सा। और अब जो है हम थोड़ा सा टुकड़ा लेंगे और अब जो है इसे इस तरीके से रोल करके और लंबा कर लेंगे। तो अच्छे से पतला लंबा करना है हमें, ये देखिए इस तरीके से। और अब जो है हम इसमें कट लगा लेंगे थोड़ी थोड़ी दूर पर। तो अगर आपको छोटे बनाने हैं तो आप छोटे भी कर सकते हैं इससे, और अगर आपको लंबे बनाने हैं तो आप लंबे भी कर सकते हैं थोड़े। तो ये देखिए मैंने मीडियम साइज़ की बनाए हैं। और अब हम जो है हथेलियों से इस तरीके से इसे सेट कर देंगे और इसके कॉर्नर जो है प्रेस कर देंगे और इसी तरीके से हम सारे बना लेंगे।
तो ये देखिए सारे नमकीन मैंने बना करके रेडी कर लिए हैं। तो अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो ये देखिए ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, लेकिन मैं इस नमकीन की आपको ये बात बता दूं कि आपका ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये न जो नमकीन होता है वो अगर आपने बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल में डाल दिया या फिर आपको फ्लेम को अगर आपने फुल कर दिया तो ये जो नमकीन है वो जल जाएगा और कड़क हो जाएगा और ये बिल्कुल भी अच्छा टेस्ट नहीं देगा और ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। अगर आपने इसे फुल फ्लेम पर फ्राई कर दिया तो आपको इसे पूरा नमकीन को मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है जब तक कि अच्छे से फ्राई ना हो जाए। तो मीडियम फ्लेम पर हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए आप देख सकते हैं कि हमने इसे मीडियम फ्लेम पर ही लगभग पाँच से छः मिनट मुझे लगे हैं और हमारा नमकीन जो है फ्राई होकर के रेडी हो चुका है। तो ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ इसे कि कितना बढ़िया नमकीन बना है हमारा। ये देखिए, और इसी तरीके से जो है हम सारे नमकीन बना करके रेडी कर लेंगे। तो I hope friends आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो मैं मिलती हूँ फिर से अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी को लेकर। तब तक के लिए take care, bye bye and Allah Hafiz.